जय माता दी मित्रों, आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल मेरी प्यारी कालका माँ में। मित्रों, pret badha एक ऐसी समस्या है जो किसी भी व्यक्ति के जीवन को समस्याओं से भर ले भर देती है। ये समस्या किसी को भी हो सकती है, किसी को नहीं भी हो सकती। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिन पर इस समस्या का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता। तो आज का जो सवाल है वो ये है कि क्या सवारी वाले व्यक्तियों को भी ये समस्या हो सकती है या नहीं। तो इसी विषय पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। मित्रों, क्या सवारी वाले व्यक्ति को pret badha हो सकती है? तो इसका उत्तर है हाँ, हो सकती है। बल्कि सवारी वाले व्यक्ति को तो अत्यधिक जो हैं चांस रहते हैं कि उनको ये समस्या हो सकती है। तो उनके इष्ट उनके शरीर की रक्षा करते हैं, लेकिन वो उसको हटा नहीं पाते, क्योंकि उनके पास एक सकारात्मक ऊर्जा भी होती है और प्रेत की नकारात्मक ऊर्जा भी होती है। लेकिन जो प्रेत की जो ऊर्जा है उसको आपकी सवारी नहीं हटा पाती, क्योंकि प्रेत को हटाने का एक प्रोसेस होता है जो किसी भी भगत के द्वारा पूरा किया जाता है, तत्पश्चात ही उस प्रेत को हटाया जा सकता है। भगत जो कई तरीक़ों से प्रेत का बंधन करते हैं, जो उनके गुरुओं ने उन्हें बताया है उसी तरीके से वे प्रेत को हटाते हैं। चाहे वो उनका बंधन कर दे, भोग प्रसाद देकर उनको कहीं बिठा दे या गाड़ दे, और भगत के द्वारा ही संकट को हटाया जा सकता है, तभी आपकी सवारी शुद्ध रूप से आती है। जो व्यक्ति दरबार लगाते हैं या चौकी लगाते हैं और बहुत से संकट उनके सामने आते हैं और वे उन्हें काटते हैं। संकट काटने के बहुत से नियम होते हैं, तरीके होते हैं जो गुरु के द्वारा ही बताए जाते हैं। जब वे व्यक्ति संकट काटते हैं और बहुत से संकट उन्हें काटने का पता ही नहीं होता, ये उन व्यक्तियों की बात हो रही है जिनका जिनके ऊपर सवारी आती है और वे संकट काटते हैं, लेकिन बिना गुरु के, बिना गुरु मंत्र के वे संकट काटते हैं, तो वे दूसरे के संकट को अपने कंधों पर लेते हैं। वो नकारात्मक ऊर्जा उनके शरीर पर अपना प्रभाव डालती है, क्योंकि गुरु मंत्र सुरक्षा कवच का कार्य करता है जो उनके पास नहीं होता। ऐसी परिस्थिति में कुछ संकट उनके शरीर पर निवास करते हैं और कुछ संकट उनके घर में रहते हैं, क्योंकि उनको अपने घर में स्थान दे देते हैं। उनको पता ही नहीं होता कि संकट काट कर उसका निवारण कैसे किया जाता है।
उस प्रेत को कहीं छोड़ा जाता है, कैसे दूसरे के शरीर को उसको उस प्रेत को हटाया जाता है या संकट को काटा जाता है, तो ये सब बातें उसको पता ही नहीं होती, तो वो उस संकट को अपने घर में स्थान दे देते हैं, तो वो प्रेत उनके घर में उत्पात मचाता है। दूसरा पक्ष यदि मैं देखूं तो सवारी के साथ प्रेत लगना संभव है। आपकी सवारी की जो किरण है, पुंज है, उसका तपोबल पर भी निर्भर पड़ता है कि आपका तपोबल कितना प्रबल है, आपने अपनी पूजा पाठ से कितना अपनी ऊर्जा को बढ़ा। इष्ट तो आपकी पूजा पाठ से प्रसन्न होकर आपको अपनी किरण सौंप देते हैं, लेकिन वो स्वयं नहीं बढ़ती, वो आपको अपनी पूजा से, अपने जाप से बढ़ानी होती है। यदि वो आप नहीं बढ़ा रहे तो ये समस्या आपको जो है होने के काफ़ी चांसेस रहते हैं। इष्ट हमें अपनी किरण देते हैं लेकिन स्वयं वह नहीं बढ़ती, तो वो हम पर ही निर्भर करती है, हमें उसे बढ़ाना होता है। सवारी वाले व्यक्ति को pret badha आसानी से लग सकती है, कोई भी ऊर्जा उसके शरीर में प्रवेश कर सकती है, जबकि वो यदि वे कोई लापरवाही करते हैं। काफ़ी लापरवाहियाँ भी हैं जिनके द्वारा प्रेत जो है साथ चल देते हैं, जैसे कि रात के समय चौराहों से निकलना, खुशबू लगाकर निकलना या दोपहर में बाल खोलकर निकलना। तो इन सब गलतियों के द्वारा कोई भी नेगेटिव एनर्जी जो है आपके साथ आपके शरीर में प्रवेश कर सकती है। कुछ व्यक्तियों का तो शरीर ऐसा होता है कि वे उनके शरीर पर नेगेटिव एनर्जी जल्दी से अपना प्रभाव नहीं डाल पाती। तो जो सवारी वाले व्यक्ति हैं उनके शरीर पर काफ़ी चांसेस रहते हैं और वे pret badha से ग्रसित हो जाते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपकी सवारी शुद्ध रूप से आए और आपको ये समस्या ना हो तो अपनी पूजा पाठ को बढ़ाएं, जाप को बढ़ाएं। ये नहीं कि सवारी आते ही आप अपनी पूजा पाठ नहीं करेंगे, आ गई तो आप उसको ऐसे ही छोड़ देंगे। आपकी पॉजिटिव एनर्जी ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि प्रेत के पास भी काफ़ी शक्तियाँ होती हैं, प्रेत भी काफ़ी तरह के होते हैं, उनके पास बहुत सी शक्तियाँ होती हैं। आप प्रेत की शक्तियों का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि कितने तरह के प्रेत होते हैं और वे कितने शक्तिशाली हो सकते हैं। एक से बढ़कर एक प्रेत होते हैं जिनके सामने आपका तपोबल ही खड़ा हो सकता है। फिर भी कोई ऊर्जा आपके सामने तब खड़ी हो सकती है जब आपका तपोबल कमज़ोर होगा। यदि आपने अपनी ऊर्जा को इतना बढ़ा रखा है, अपनी सवारी को इतना मजबूत कर रखा है कि कि कोई नेगेटिव एनर्जी उसके सामने खड़ी ही नहीं हो सकती। तो हमें अपनी ऊर्जा को बढ़ाना है, जाप करना है, पूजा पाठ को बढ़ाना है और इस समस्या से हमें बचना है। यदि हमें ये समस्या हो जाती है तो हमारा जीवन काफ़ी कष्ट में हो जाता है। तो आपको अपना जाप बढ़ाना है, अपना यदि आपके गुरु नहीं हैं तो गुरु धारण करें। ऐसे बिना गुरु के चौकी ना चलाएं, पूछा ना दे, संकट ना काटे। तो इन सब सावधानियों से हमें अपना जीवन जीना है। तो मित्रों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ एक नए विषय के साथ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी।